Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ पोएट्री सेक्शन से आपकी first poetry, the most awaited poetry, poem number 1, which is a lecture upon the shadow. और आज कवर करूँगी मैं इसका explanation. So let's begin with the explanation, and उससे पहले हम ऑथर या जो हमारे पोएट हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। इस पोएम के जो हमारे पोएट हैं वो है मिस्टर जॉन डन। इनका बर्थ ईयर 1572 में हुआ था और इनकी डेथ ईयर 1631 में हुई थी। Okay, so let's read about him. John Donne was representative of the metaphysical poets of his time. He set the metaphysical mode by vibrancy of language and startling imagery. अब मेटाफिजिकल क्या होता है? The area of philosophy that deals with nature of existence, truth and knowledge. तो फिलॉसफी या डीप थिंकिंग सब्जेक्ट का वो एरिया जो नेचर ऑफ एग्जिस्टेंस का के बारे में पढ़ते हैं, यानी कोई चीज़ अगर एग्जिस्ट कर रही है तो क्यों कर रही है, उसका बारे में क्या ट्रूथ है, क्या नॉलेज, एवरीथिंग उसके बारे में कि एग्जिस्टेंस का नेचर क्या है। तो ये मेटाफिजिकल की पढ़ाई होती है। तो जो जॉन डन थे वो जितने भी मेटाफिजिकल पोएट्स थे और इस तरीके की जो कविताएं लिखते थे उनके रिप्रेजेंटेटिव थे, यानी सारे उन कवियों को जॉन डन ही रिप्रेजेंट करते थे, यानी दर्शाते थे। और इनकी जो पोएट्रीज होती थी उसमें जो लैंग्वेज होती थी काफ़ी वाइब्रेंट होती थी, यानी बहुत पढ़ने में अच्छी लगती थी और उसमें बहुत स्टार्टलिंग इमेजरी होती थी। इमेजरी यानी कल्पना करना और स्टार्टलिंग यानी सरप्राइज करना, यानी जब भी रीडर्स इनकी कविताएं, इनकी पोएम्स को रीड करते थे तो लोग इमेजिन करते थे और इमेजिन करते करते बहुत सरप्राइज, अमेज की फीलिंग से भर जाते थे। Okay, he was brought up as a Roman Catholic and was dean of Saint Paul's Church till his death. तो जब वो बड़े हुए तो वो एक रोमन कैथोलिक की तरह बड़े हुए, लेकिन बाद में वो कन्वर्ट हो गए थे एंग्लिकेनिज्म में, यानी ये एक तरीके का क्रिश्चियन, क्रिश्चियनिटी का ही कोई पार्ट है, उसमें ये कन्वर्ट हो गए और अपनी डेथ तक, जब तक ये जीवित रहे, ये सेंट पॉल चर्च के डीन बन के ही रहे। जो टोटल इफेक्ट है एक मेटाफिजिकल का, मेटाफिजिकल पोएम का, वो क्या है? It is to startle the reader into seeing and knowing what he has not really noticed or thought about before. तो अगर आप कोई भी मेटाफिजिकल कविता या पोएम पढ़ते हो तो उसका सबसे मेन मोटिव यही है कि वो रीडर को स्टार्टल करे, यानी सरप्राइज या अमेजिंग की फीलिंग दिलाए और रीडर को ये बिलीव करवाए कि ये चीज़ तुमने आज तक ना कभी नोटिस करी है, ना तुमने इसके बारे में कभी पहले सोचा है। रीडर को ऐसी फीलिंग दिलाता है इस तरीके की पोएम्स। जैसे जॉन डन की जो पोएट्री होती है और जॉन डन की जो हमें ये वाली अभी हम जो आज पोएट्री पढ़ने वाले हैं, a lecture upon the shadow, ये भी क्या रिफ्लेक्ट करती है, ये भी क्या दर्शाती है? An emphasis on the intellect and wit as against feeling and emotion. यानी ये पोएम में हम फीलिंग्स, इमोशंस इन सब के बारे में नहीं पढ़ेंगे, बल्कि इंटेलेक्ट एंड विट के बारे में, यानी समझदारी, इंटेलिजेंस, you know, इन सब के बारे में ज़्यादा फोकस करेंगे, प्रैक्टिकलिटी पे फोकस करेंगे, ना कि फीलिंग्स एंड इमोशंस पे फोकस करेंगे। Okay, so this was all about your author and let's begin with the explanation of the poem.
पोएम को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक साइंटिफिक कॉन्सेप्ट समझा देती हूँ जो हमने सिक्स्थ क्लास में पढ़ा है लाइट्स एंड शैडोज चैप्टर में, कि जब शैडो होती है, जो परछाई बनती है एक इंसान की एक दिन के अलग-अलग समय पर, तो वो कैसी होती है। तो सबसे पहले शैडो होती है मॉर्निंग के समय में, जब सन थोड़ा इस तरीके का होता है तो उस वक्त शैडो जो होती है, आपकी जो परछाई होती है वो आपके पीछे बनती है। जैसे ये ट्री है तो उसके पीछे इसकी परछाई बनी है। फिर आता है नून टाइम। नून मतलब जब दिन के बारह बजते हैं, दिन के बारह बजे का आसपास का जब टाइम होता है, तब जो सन होता है वो ऑब्जेक्ट के बिल्कुल अबव होता है, यानी बिल्कुल सर के ऊपर होता है। तो इस टाइम पर जो शैडो बनती है वो ना पीछे की तरफ बनती है ना आगे की तरफ बनती है, बिल्कुल छोटी सी ऐसे पैरों की तरफ होती है, बहुत थोड़ी सी दिखती है, क्योंकि sun is above our head, बिल्कुल हमारे सर के ऊपर होता है दिन के पीक जब बारह बज रहे होते हैं। फिर आता है लेट आफ्टरनून या पोस्ट नून, यानी नून के बाद, ये जिनके जो बारह है इसको हम नून भी कहते हैं। तो नून के बाद वाला जो समय होता है, इस टाइम पे सूरज धीरे-धीरे ढलने लगता है, इवनिंग का समय होता है, शाम का समय होता है। और जब शैडो यहाँ पर आती है, जब यहाँ पे हमारी परछाई बनती है तो वो आगे बनती है, हमें हमारे सामने दिखती है। तो सुबह के समय क्योंकि सूरज बहुत हल्का धीमा होता है, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता, तो हमारे पीछे शैडो बनती है। दिन के बारह बजे sun is over our head, above our head, तो बिल्कुल हमारे नीचे शैडो बनती है, यस। और जब बारह के बाद होते हैं, जैसे इवनिंग शाम के चार पाँच का टाइम होता है, फिर हमारे सामने शैडो बनती है। और फिर आ जाती है रात, यानी जब सन सूरज ढल जाता है तब कोई शैडो नहीं बनती क्योंकि सनलाइट होती ही नहीं है। Okay, so this is the scientific concept जो आज इस पोएम में लगने वाला है। अब इस पोएम के बारे में मैं आपको बताती हूँ। ये जो पोएम है ये जॉन डन ने अपनी शादी की फर्स्ट एनिवर्सरी पर लिखी थी अपनी वाइफ के साथ, जिसमें इन्होंने थीम क्या बताई है, लव, कि प्यार क्या होता है, किसी भी रिलेशनशिप में स्टेजेस कौन-कौन सी आती हैं। तो उन्होंने बताया कि जब एक इंसान किसी से प्यार करता है तो उसके पार्टनर के साथ उसका एक रिलेशनशिप बनता है और उस वक्त पर तीन स्टेजेस आती हैं उनके रिलेशनशिप में। तो उन्होंने उन तीन स्टेजेस को कैसे दर्शाया है, morning, noon and post noon या फिर लेट आफ्टरनून। उन्होंने कहा जब मॉर्निंग होती है, जब सुबह का समय होता है, तब सूरज थोड़ा कम स्ट्रॉन्ग और इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं करता हमको, क्योंकि ज़्यादा धूप नहीं होती। उसी तरीके से जब एक रिलेशनशिप नया-नया शुरू होता है तो बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम्स नहीं दिखती, बहुत लबी डबी सा रिलेशनशिप होता है। दुनिया वाले बोलते हैं वाह क्या बढ़िया कपल है, बिल्कुल लड़ते ही नहीं है, इनके बीच में तो कोई प्रॉब्लम्स ही नहीं है, हमेशा खुश रहते हैं। फिर धीरे-धीरे जब कुछ समय बीतता है तो एक नून स्टेज आ जाती है उनके लाइफ टाइम में, यानी वो एक अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाते हैं, एक सैचुरेशन पॉइंट पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर उनका रिलेशनशिप थोड़ा स्ट्रांग हो गया है पहले से। इस वक्त उन लोगों को ना एक दूसरे की गलतियां दिख रही हैं, ना कुछ अच्छा लग रहा है, ना बुरा लग रहा है, बस एक हाईएस्ट लेवल पे उनका रिलेशनशिप पहुंच गया है। तभी तो यहाँ पर शैडो नहीं दिख रही, यानी कोई प्रॉब्लम्स नहीं दिख रही।
ओके, फिर धीरे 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 जब शादी या रिलेशनशिप और आगे बढ़ता है, वक्त बीतता जाता है, तो क्या होता है, यहाँ पर सूरज धीरे धीरे ढलता है, यानी अब धीरे धीरे सामने वाले की गलतियाँ नज़र आने लगती है, हमारी लड़ाई झगड़े होने लगते हैं हमारे पार्टनर से। क्यों? क्योंकि उसको मेरी बात नहीं अच्छी लग रही, मुझे उसकी बात नहीं अच्छी लग रही। धीरे धीरे कहीं ना कहीं प्यार कम होता जाता है। क्यों? क्योंकि अब प्रॉब्लम्स दिख रही हैं कि अच्छा ऐसा भी होता है एक रिलेशनशिप में, गलतियाँ आ रही है, एक दूसरे की शक्ल नहीं अच्छी लग रही, लिटरली एक पॉइंट तो ऐसा भी आ जाता है। लेकिन क्योंकि अगर ट्रू लव है, सच्चा प्यार है, तो चाहे कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाएं वो रिश्ता कभी ख़त्म नहीं होगा, प्यार हमेशा बरकरार रहेगा। एंड एटलीस्ट जब सन ढल जाएगा, यानी जब सारी मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी, तो एट नाइट फिर से यू कैन मेक लव, फिर से जब सूरज चले जाएगा तो आप नाइट की ग्लीम में अपना लव फिर से फाइंड कर सकते हो, फिर से सर्च कर सकते हो अपने ही पार्टनर के साथ। So this was the theme of the poem and now let's understand and explanation जो है पोएम का वो देखते हैं। Stand still and I will read to thee a lecture love in love's philosophy. अब इस वाली पोएम में बहुत सारे आपके आर्केइक वर्ड्स आएंगे। आर्केइक वर्ड्स मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में जो ओल्ड फैशन वर्ड्स होते थे उन्हें हम आर्केइक वर्ड्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो वर्ड है दी, इसको पुराने ज़माने में, मतलब इसको आज के ज़माने में हम बोलते हैं यू। तो पुराने ज़माने में आर्केइक टाइम में हम यू को बोलते थे दी। ओके, तो ऐसे कई सारे आर्केइक वर्ड्स आपके इस चैप्टर में आएंगे। तो यहाँ पे जो पोएट है वो अपनी बिलव्ड पार्टनर या अपनी लवर या अपनी वाइफ से कह रहे हैं स्टैंड स्टिल, शांति से खड़ी रहो और मैं तुम्हें एक लेक्चर देने वाला हूँ। किस टॉपिक पे? कि लव क्या होता है, ट्रू लव क्या होता है। अभी जो लव है ये कौन से सब्जेक्ट का पार्ट है? तो ये है लव फिलोसफी। जो लव की जो फिलोसफी होती है जिसमें लोग बहुत डीप थिंकिंग करते हैं, बहुत सोचते हैं, आइडियोलॉजीज बनाती है कि प्यार क्या होता है, कैसे लोग रिलेशनशिप में रहते हैं। तो ये जो लव की फिलोसॉफी है ये उसका सब्जेक्ट है, लव। तो यहाँ पे बेसिकली जो हमारे राइटर हैं, जो पोएट हैं, वो अपनी बिलव्ड पार्टनर को कह रहे हैं कि तुम शांति से खड़ी रहो, आराम से, बिल्कुल बिना डिस्टर्बेंस के खड़ी रहो, क्योंकि मैं तुम्हें अब लेक्चर देने वाला हूँ लव के टॉपिक पर और तुम्हें बताने वाला हूँ कि ट्रू लव आखिर क्या होता है। These 3 hours that we have spent walking here, two shadows went along with us, which we ourselves produced. तो अब यहाँ पे बोला जा रहा है, पोएट कह रहे हैं कि अभी अभी जो मैंने तुम्हारे साथ ये 3 घंटे बिताए हैं, मैं यहाँ पे वॉक कर रहा हूँ तुम्हारे साथ धीरे धीरे, वॉकिंग here means मैं तुम्हारे साथ चल रहा हूँ, धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हूँ। वॉकिंग here का मतलब क्या है कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी में धीरे धीरे तुम्हारे साथ आगे बढ़ रहा हूँ। जो अभी अभी मैंने तुम्हारे साथ यहाँ पर 3 घंटे बिताए हैं वो हमने अकेले नहीं बिताए, हमारे साथ हमारी शैडोज़ भी थी, यानी हमारी परछाइयाँ भी थी।
अब ध्यान से सुनिएगा, ये जो शैडोज वर्ड है ये बार बार आपकी पोएम में आएगा और बेसिकली यहाँ पर शैडोज का मतलब है प्रॉब्लम्स, परछाइयों का मतलब यहाँ पे तकलीफें, जो प्रॉब्लम्स हर रिलेशनशिप में दोनों पार्टनर्स फेस करते हैं। ओके, तो वो कहते हैं कि ये जो तीन घंटे मैंने तुम्हारे साथ अभी बिताए हैं वॉक करते हुए, यानी धीरे धीरे तुम्हारे साथ जो मैंने लाइफ बिताई है, हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, तो हम अकेले नहीं थे, हमारे साथ हमारी शैडोज़ भी थी, यानी हमारी प्रॉब्लम्स भी थी। क्योंकि मैं एक अलग बैकग्राउंड से आता हूँ, तुम एक अलग बैकग्राउंड से आती हो, हमारे व्यूज़ एक दूसरे को लेकर अलग हो सकते हैं, तो प्रॉब्लम्स तो आएंगी ही। तो वो जो शैडोज़ थी, वो जो परछाइयाँ थी, वो अलॉन्ग विथ अस थी, यानी वो हमारे साथ थी, हम दोनों अकेले वॉक नहीं कर रहे थे, साथ में अपनी अपनी परेशानियों को भी साथ में लेकर चल रहे थे। विच वी आरसेल्फ प्रोड्यूस्ड. और ये जो प्रॉब्लम्स हैं हमारी लाइफ में, ये कहीं और से नहीं आई हैं, ये हमने खुद ही प्रोड्यूस करी है। जैसे कि एक इंसान की परछाई उसके साथ हमेशा रहती है, और परछाई कहाँ से प्रोड्यूस होती है? हमसे ही, हमसे ही हमारी परछाई निकलती है। तो वैसे ही जो प्रॉब्लम्स होती है वो और कहीं से नहीं आती, वो प्रॉब्लम्स भी हमसे ही आती है। हमें ही कोई ना कोई तकलीफ होती है, कोई समस्या होती है जिसकी वजह से कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है। But now the sun is just above our head. तो अब यहाँ से पोएट क्या समझा रहे हैं हमें, सेकेंड स्टेज। अब तक यहाँ पर क्या थी, मॉर्निंग की जो स्टेज थी वो समझा रहे थे कि लवी डवी सा रिलेशनशिप है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम्स हमने प्रोड्यूस की थी, साथ में थी, पर पीछे तरफ थी। अभी ये स्टेज है कि हम लोग आगे चल रहे हैं और प्रॉब्लम्स जो हैं, जो शेडो है वो पीछे तरफ है, यानी हमें दिखाई नहीं दे रही, क्योंकि अभी नया नया फ्रेश रिलेशनशिप है, नया नया प्यार है, तो हमें एक दूसरे की प्रॉब्लम्स दिखाई नहीं दे रही, पर है तो सही। क्यों? क्योंकि आगे आने वाली लाइफ में आएंगी वो प्रॉब्लम्स। फिर सेकेंड स्टेज आ जाती है कि सन बिल्कुल हमारे सर के ऊपर आ जाता है, यानी अब भी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत कम है, थोड़ी सी है, दिखाई नहीं दे रही, ना पीछे दिखाई दे रही है ना आगे दिखाई दे रही है, बस थोड़ी सी है दिखाई दे रही है, पर थोड़ी सी तो है। तो वो कह रहे हैं कि अब सन बिल्कुल हमारे सर के ऊपर है। We do those shadows tread, यानी ये जो शैडोज हैं, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, हम उनको ट्रेड करके आगे बढ़ जाएंगे इस स्टेज में। ट्रेड करना यानी किसी चीज़ को कुचल के उसके ऊपर पैर रख के उलांग के आगे निकल जाना। तो राइटर यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि इस सिचुएशन में जब सन बिल्कुल हमारे सर के ऊपर है, जब हमारा प्यार बिल्कुल एपिक पॉइंट पे, बिल्कुल हाईएस्ट डिग्री के पॉइंट पर पहुंच गया है, जहाँ हमें ना कुछ अच्छा लग रहा है ना बुरा लग रहा है, हमारा प्यार बहुत स्ट्रांग हो चुका है, हम एक दूसरे के लिए बहुत अच्छा फील करते हैं, हम इस सिचुएशन में जो भी शैडोज, जो भी प्रॉब्लम्स आएंगी उन्हें कुचल कर आगे बढ़ जाएंगे और अपना रिलेशनशिप और स्ट्रॉन्ग करेंगे और हम आगे लव में इतना एक दूसरे में इंग्रॉस्ड हो जाएंगे कि शायद ये बॉन्ड टूटे ना टूट सके। Okay, and to brave clearness all things are reduced. Reduced मतलब कम होना। तो यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि जब हम यहाँ पर सेकंड स्टेज में, जब सूरज बिल्कुल हमारे ऊपर होता है, बिल्कुल प्रॉब्लम्स हमारे होती हैं, दिखाई नहीं देती, लव अपने एपिक पॉइंट पर पहुंच चुका होता है, तो तब जो भी प्रॉब्लम्स यहाँ हो रही होती हैं, पीछे पीछे दिख पीछे होती हैं, यहाँ पर दिखती नहीं है, तो जो भी प्रॉब्लम्स यहाँ पे होती हैं, ये प्रॉब्लम्स को हम क्या करेंगे, ये कम हो जाएंगी, ये रिड्यूस हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि रिलेशनशिप इतना स्ट्रांग हो चुका है, एक दूसरे से हम इतना ज़्यादा अटैच्ड हो चुके हैं कि हम प्रॉब्लम्स धीरे धीरे हमारे रिलेशनशिप में कम होंगी, कम होती जाएंगी, क्योंकि हम स्ट्रांगली एक दूसरे से कनेक्ट होते जा रहे हैं। So whilst our infant loves did grow, disguises did and shadows flow. अब whilst again आपका एक आर्केइक वर्ड है जिसका मतलब है आज के ज़माने में वाइल। ओके, डिस्गाइसेस का मतलब क्या होता है? To change something so that people can not recognise it. जब आप किसी चीज़ को थोड़ा बहुत चेंज कर रहे हो, उसका थोड़ा रूप बदल रहे हो, तो आप उसको पहचान नहीं पाओगे, लोग उसको पहचान नहीं पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर बोला जा रहा है इन्फेंट लव के बारे में। इन्फेंट लव मतलब वो प्यार जो अभी अभी पैदा हुआ है, यानी जो नया नया प्यार है, जब बिल्कुल नया नया लवी डवी सा रिलेशनशिप होता है जिसमें कोई लड़ाइयाँ नहीं होती, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, सब कुछ बढ़िया अच्छा लगता है, एक दूसरे की बुरी आदतें भी अच्छी लगती हैं, हम नज़रअंदाज कर देते हैं। तो वो कह रहे हैं कि जैसे जैसे हमारा ये नया जो फ्रेश प्यार है, जो नया नया प्यार है, वो बढ़ता जा रहा है, ग्रो होता जा रहा है, स्ट्रांग होता जा रहा है, disguises did and shadows flow, यानी मुश्किलों ने अपना रूप बदला और जो परेशानियां थी, जो प्रॉब्लम्स थी, वो हमसे आगे बढ़ती जा रही थी। क्योंकि अब अगर आप इस पिक्चर में देखें, इसके बाद वाली स्टेज में जो प्रॉब्लम्स हैं, जो शेडो है, वो आगे की तरफ बन रही है, तो प्रॉब्लम्स आगे की तरफ बढ़ेंगी, will flow from us, यानी हमसे आगे की तरफ बढ़ जाएंगी। And our cares but now it is not so, it is not so. तो एंड आर केयर्स का मतलब क्या है? केयर करना यानी जब आप किसी की केयर करते हो, तो यहाँ बोला जा रहा है कभी-कभी रिलेशनशिप में जब आप एक दूसरे की बहुत ज़्यादा केयर करने लगते हो तो ये चीज़ किस चीज़ में कन्वर्ट हो जाती है? पोजेसिवनेस। आपको बहुत पोजेसिव हो जाते हो आप अपने पार्टनर के लिए और शायद सामने वाले को घुटन होने लगती है। हमारे लिए तो वो लव है, लेकिन हमारे लिए, उनके लिए ये पोजेसिवनेस कहीं ना कहीं घुटन बन रही है और शायद इस केयर की वजह से भी कभी ना कभी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट होती है। Okay, That love hath not attained the highest degree which is still diligent lest others see. यहाँ पर भी अगेन एक आर्केइक वर्ड है, हैथ का मतलब आज के ज़माने में होता है हैव। डिलीजेंट का मतलब क्या होता है? Showing care and effort in your duties. जब आप अपनी कोई ड्यूटी कर रहे हो, कोई काम कर रहे हो, तो आप उसमें एफर्ट दिखा रहे हो, मेहनत दिखा रहे हो, बहुत केयर कर रहे हो उस रिलेशनशिप की, that is called diligent. तो पोलेट, पोएट यहाँ पे कह रहे हैं कि अभी तक ऐसा नहीं हुआ है, सेकंड स्टेज पर भी आ गए, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ है कि हमारा प्यार अपनी हाईएस्ट डिग्री पे पहुंच गया है, यानी बिल्कुल अपने एपिक पॉइंट पे पहुंच गया है कि बस यह हमारा हाईएस्ट डिग्री है, इससे ज़्यादा तो कोई किसी से प्यार कर ही नहीं सकता। तो वो कह रहे हैं अभी तक ऐसा कोई हाईएस्ट डिग्री का पॉइंट नहीं आया है और ये चीज़ डिलीजेंट है, यानी हमारा प्यार हर दिन मेहनत कर रहा है, स्ट्रॉन्ग बन रहा है और बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग बना रहा है। यानी हर दिन जैसे जैसे समय बीत रहा है, जैसे जैसे टाइम जा रहा है, हमारा रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है और ये चीज़ दुनिया देखेगी। और मुझे बिल्कुल विश्वास है कि ऐसा एक दिन ज़रूर आएगा कि हमारा प्यार अपने हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचेगा और ये चीज़ दुनिया देखेगी कि कितना, कितना ये अच्छा कपल है, कि इनका, इनका बॉन्ड देखो कितना अच्छा कपल है। तो मुझे इस चीज़ का विश्वास है, ये पोएट कहते हैं। Except our loves at this noon stay, we shall new shadows make the other way. Except our love at this noon stay. अब ये जो सेकंड स्टेज है, जो कि नून की स्टे-, स्टेज है, जिसमें दिन के बारह बजते हैं, जब सन बिल्कुल हमारे अब अब ओवर आवर हेड होता है, बिल्कुल हमारे सर के ऊपर होता है, ज़्यादा प्रॉब्लम, ज़्यादा शेडोज दिखती नहीं है। तो बोल रहे हैं except our love stays at noon stay, हमारा प्यार इस नून की स्टेज पर तो स्टे करेगा, इस नून की स्टेज पर तो स्टे करेगा, क्योंकि एकदम एपिक पॉइंट पर पहुंचने की कगार पर है स्टेज पर, इस पर हमें एक दूसरे की प्रॉब्लम ज़्यादा दिख नहीं रही, ना अच्छा लग रहा है ना बुरा लग रहा है, बट बढ़िया स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। We shall new shadows make the other way, लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे और जब हम थर्ड स्टेज पे यानी पोस्ट नून स्टेज पर आएंगे, तब न्यू शैडोज आएंगी, यानी और न्यू प्रॉब्लम्स दिखने लगेंगी हमें हमारी लाइफ में। कभी-कभी जब, जब शादी हो जाती है तो स्टार्टिंग में सब बढ़िया लगता है, धीरे धीरे धीरे, अ, लड़की को लड़के की मम्मी से प्रॉब्लम होने लगती है, सास को अपनी बहू से प्रॉब्लम होने लगती है, धीरे धीरे क्या हो रहा है रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है लड़का और लड़की के। यस, तो शुरू में तो सब बढ़िया लगता है, लेकिन यहाँ ये बोला जा रहा है कि जब नून स्टेज हो जाएगी उसके बाद न्यू शैडोज आएंगे, यानी नई प्रॉब्लम्स आएंगी किसी भी रिलेशनशिप में, और वो बहुत आगे तक जाएंगी। We shall new shadows make the other way, यानी आगे और ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी और हमें डजेंट मैटर कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाएं, हमें हमारा लव मेंटेन करके रखना है।
As the first were made to blind others, these which come behind will work upon ourselves and blind our eyes. यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो फर्स्ट थी, यानी जो पहली वाली प्रॉब्लम्स थी, यानी जब नून का टाइम था, यानी जब सन जस्ट हमारे हेड के ऊपर था, जब हाईएस्ट डिग्री एपिक पॉइंट पर हमारा प्यार पहुंच चुका है, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम्स दिख नहीं रही, तब क्या होता है, तब शुरू शुरू में जब नया नया प्यार होता है तो बहुत लवी डवी सा रिलेशनशिप होता है। तो जो अदर्स होते हैं, दूसरे लोग जब हमारे रिलेशनशिप को देखते हैं तो वो ब्लाइंड होते हैं, वो अंधे हो जाते हैं और वो देखते हैं वाह कितना बढ़िया कपल है, बिल्कुल लड़ाई नहीं हो रही, कितना आ, मतलब परफेक्ट कपल है, दोनों में कितनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। तो दूसरे अदर्स जो होते हैं वो शुरू शुरू में हमें देख के ब्लाइंड होते हैं, हमारे रिलेशनशिप को देखकर ब्लाइंड हो जाते हैं, यानी अंधे हो जाते हैं। क्योंकि उन्हें क्या दिखता है, उन्हें ये दिखता है कि कितना प्यार भरा रिलेशनशिप है, कोई लड़ाई नहीं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं। लेकिन धीरे धीरे जब सामने हम और आगे बढ़ते हैं और जब हमारी पीछे, हमारे बिहाइंड जो हमारी शेडो होती है वो जब हमारे सामने आती है, यानी जो प्रॉब्लम्स बैकग्राउंड में होती है दिखती नहीं है, धीरे धीरे जब समय आगे बढ़ता है तो जब सूरज थर्ड स्टेज पर आता है तो ये शैडो जब आगे की तरफ हमें दिखती है तो क्या होता है, तो अब we work upon ourselves, हम अपने ऊपर काम करते हैं कि क्यों प्रॉब्लम हो रही है, कैसे हो रही है, क्या हो रही है। हमें तब हो जाते हैं कि हम खुद ब्लाइंड हो जाते हैं, ब्लाइंड आर आईज, यानी कि हमको सिर्फ क्या दिखता है, हमको सिर्फ प्रॉब्लम्स दिखती है, क्योंकि हमारे सामने क्या है, अब शैडो सामने आ गई तो हमारे सामने सिर्फ परेशानी और तकलीफ दिखती है। हमें लगता है किस रिलेशनशिप में आ गए, हम तो डिवोर्स ले लेते हैं, हम तो ब्रेकअप कर लेते हैं, हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं उस सिचुएशन में, तो हम ब्लाइंड हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर हमें वो प्यार नहीं दिखता जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट करता है। हम अंधे हो जाते हैं, हमारे आंखों के सामने से वो प्यार चला जाता है। हमें सिर्फ क्या दिखता है, हमें सिर्फ प्रॉब्लम्स दिखती हैं उस वक्त। If our loves faint and westwardly decline, अब फेंट का मतलब क्या होता है, फीका पड़ना, कोई चीज़ कम हो रही है। और वेस्टवर्डली डिक्लाइन का मतलब क्या होता है, जो सन होता है, sun sets in the west, यानी सूरज जो होता है वो वेस्ट डायरेक्शन में सेट करता है, यानी डूबता है, डिक्लाइन करता है। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि जैसे सूरज वेस्ट डायरेक्शन में डिक्लाइन करता है, यानी डूब जाता है और उसके बाद अंधेरा हो जाता है, हमारा प्यार भी अगर फेंट हो गया यानी फीका पड़ गया, ख़त्म होने लगा इन प्रॉब्लम्स की वजह से, to me thou falsely thine, तो फिर मैं तुम्हें उन प्यार भरी नज़रों से नहीं देख पाऊँगा जैसे मैं इस वक्त देखता हूँ तुम्हें या देखता आ रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे सिर्फ प्रॉब्लम्स दिख रही है, हमें एक दूसरे से सिर्फ परेशानी है, दिक्कत है, तो मैं वो तुम्हें वैसा प्यार नहीं कर पाऊँगा जैसा मैं करता आ रहा हूँ या जैसा मैं इस वक्त कर रहा हूँ।
And I to thee mine actions shall disguise. तो यहाँ ये बोला जा रहा है और फिर क्या होगा, जो मेरे एक्शंस होंगे, प्यार भरे बिहेवियर्स होंगे तुम्हारे प्रति, वो सब क्या होंगे, वो सब ख़त्म होते जाएंगे और डिस्गाइज हो जाएंगे, यानी मैं तुमसे शायद चीज़ें छुपाने लगूंगा। कभी-कभी किसी किसी रिलेशनशिप में लोग चीज़ें छुपाते हैं, डिसलॉयल प्रूव हो जाते हैं, डिसऑनेस्ट हो जाते हैं, झूठ बोलते हैं अपने पार्टनर से। तो पोएट कह रहे हैं कि अगर हमारा प्यार भी फीका पड़ने लगा, जैसे सूरज वेस्ट में डूब जाता है, हमारा प्यार भी अगर वैसा फेंट होने लगा, फीका पड़ने लगा, तो मैं वैसे तुम्हें उन प्यार भरे एक्शन से, बिहेवियर से, नज़रों से नहीं देख पाऊंगा जैसा मैं तुम्हें देखता हुआ आ रहा हूँ। हो सकता है शायद मैं डिसगाइज भी करूँ, यानी तुमसे चीज़ें छुपाऊँ, डिसलॉयल प्रूव हो जाऊँ, डिसऑनेस्ट प्रूव हो जाऊँ तुम्हारे सामने। The morning shadows were away but these grow longer all the day. अब ये बोला जा रहा है कि जो मॉर्निंग टाइम की शैडो थी, जो प्रॉब्लम्स मॉर्निंग टाइम में थी, यानी जो फर्स्ट स्टेज थी जब ज़्यादा प्रॉब्लम्स दिखती नहीं थी, पीछे तरफ शैडोज होती थी, यानी सिर्फ बैकग्राउंड में प्रॉब्लम्स होती थी, दिखती नहीं थी, बहुत लवी डवी सा तब रिलेशनशिप था। तो जब मॉर्निंग शैडोज थी तब प्रॉब्लम्स बहुत अवे थी हमसे, बहुत दूर थी, एक बहुत प्यार भरा रिलेशनशिप था। But these grow longer all the day, लेकिन जैसे जैसे दिन बीतता है, जैसे जैसे सूरज फिर ऑन अबव our head आता है, फिर जब सामने की तरफ आता है तो हमारी शैडो सामने होती है, यानी प्रॉब्लम्स सामने की तरफ दिखती हैं। तो इस लाइन का मतलब ये है कि जैसे जैसे आपका रिलेशनशिप आगे बढ़ेगा, आपके थर्ड स्टेज ऑफ लाइफ में आप जाओगे रिलेशनशिप की, तो क्या होगा, ये प्रॉब्लम्स आपको सामने दिखने लगेंगी, उभर उभर के प्रॉब्लम्स दिखेंगी सामने वाले की कि तुम में ये कमी है, वो बोलेगा तुम में ये कमी है, लड़ाई होंगी, प्रॉब्लम्स होगी। कभी-कभी बच्चों के टॉपिक पे भी पेरेंट्स के बीच में, कपल्स के बीच में लड़ाई हो जाती है, तो बहुत सारी चीज़ें। तो उस मोमेंट में जो शैडो होगी वो लॉन्गर दिखेगी, यानी प्रॉब्लम्स ज़्यादा दिखेंगी। कब? जब थर्ड स्टेज आ जाएगी। But oh love's day is short if love decay. यहाँ पर डीके का मतलब क्या है? To become gradually damaged, worse और लेस। जब धीरे धीरे कोई चीज़ डैमेज होने लगती है, बर्बाद होती है, वर्स यानी बदतर होने लगती है या बिल्कुल कम हो जाती है, उसे हम यहाँ पर कहेंगे डीके। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि लव्स डे is short, प्यार का दिन तो बहुत छोटा सा है, यानी ये ज़िंदगी हमारी बहुत छोटी सी है, और इसमें, इसमें भी लव मोमेंट्स क्रिएट करना, अपने पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड करना, ये वक्त तो और भी कम है, क्योंकि लाइफ में हमारे पास दूसरे भी काम है, हमें जॉब भी करना है, हमें सोना है, हमें खाना है, पीना है, हमें बहुत सारी चीज़ें करनी है, तो प्यार का समय कहाँ है? तो लव्स डे is short बहुत थोड़ा सा है, और उसमें भी अगर हमारा लव डीके हो जाएगा, कम हो जाएगा, हम लड़ेंगे, बद से बदतर हो जाएगा रिलेशनशिप, तो फिर कोई मतलब नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि लव आखिर है क्या। तो यहाँ पर अब बता रहे हैं पोएट कि लव क्या है। लव is a growing और फुल कांस्टेंट लाइट। प्यार क्या है? प्यार तो कोई ग्रो होने की, कोई बढ़ने की चीज़ है। हर दिन आपका प्यार आपके पार्टनर के साथ बढ़े, रिलेशनशिप स्ट्रांग हो, यही प्यार है।
और फुल कांस्टेंट लाइट, प्यार उस कंटिन्यूसली चमकती हुई लाइट की तरह है जो कभी फीका नहीं पड़ सकता। यानी चाहे कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाएं, कितनी भी तकलीफ़ें आ जाएं, कितने किसी भी स्टेज में हो आप, मॉर्निंग स्टेज में हो, नून स्टेज में हो या पोस्ट नून स्टेज में हो अपने रिलेशनशिप की, आप अगर आप ट्रू लव करते हो अपने पार्टनर से तो ये प्रॉब्लम्स धीरे धीरे चली जाएंगी। क्योंकि मॉर्निंग है, फिर नून है, फिर बीच में क्या आ जाता है, इवनिंग, यानी शाम का समय आता है, यानी वो समय है जब सूरज बिल्कुल ढल रहा होता है, प्रॉब्लम्स आपके सामने, क्योंकि शैडो सामने की तरफ दिखती है, लेकिन उसके बाद सूरज ढलेगा, यानी प्रॉब्लम्स ख़त्म होंगी। आपके पास नाइट टाइम आएगा जब सूरज बिल्कुल नहीं होगा और एक ग्लीम ऑफ लाइट में आप अपने पार्टनर के साथ फिर से लव मेकआउट कर सकते हो। And his first minute after noon is night, यानी नून के बाद, दिन के बारह बजे वाली स्टेज के बाद जो पहला प्यार का जो मिनट होगा वो नाइट में होगा। क्यों? क्योंकि थर्ड स्टेज पर तो आपको प्रॉब्लम्स दिख रही है, इवनिंग आ रही है, तो यानी उसके बाद आप लव कब एक्सपीरियंस कर सकते हो? नाइट में, जब सूरज ढल चुका होता है, जब आपके ऊपर आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं दिखती, यानी आप अपने रिलेशनशिप में इतना स्ट्रांग हो चुके होते हो कि आप अब अपना पूरा टाइम सामने वाले के साथ स्पेंड कर सकते हो, डिस्पाइट इन कितनी प्रॉब्लम्स हो चुकी हैं आपकी लाइफ में। Okay, so true love can never be ended, कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता, डजेंट मैटर कितनी ही प्रॉब्लम्स आ जाए। So this was all about your poem. आपको I hope बहुत अच्छी लगी होगी पोएम, बहुत शॉर्ट एंड सिंपल पोएम है। Other than this, Magnet Brains ने आपके लिए ई बुक्स भी निकाली हैं। If you want, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म की लिंक गिवन है, आप उस लिंक को विजिट करिए and definitely our team will get back to you. तब तक के लिए bye bye and take care.